नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। अगर हम हथेली को एक नज़र करते हैं तो देखिएगा हथेली का जो आकार है, एक चौकोर आकार की हथेली यहाँ पे दिखाई दे रही है। ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनती होते हैं और एक योद्धा किस्म के व्यक्ति होते हैं, मेहनत करने से घबराते नहीं हैं। वर्तमान स्थिति अगर हथेली की देखा जाए तो हथेली में जहाँ तहाँ बहुत सारी रेखाएं हैं, टूटी फूटी अवस्था में हैं, छिन्न भिन्न अवस्था में हैं, गौण रेखाएं हैं, एक तरफ से पूरा जाल जो है बिछा हुआ दिखाई दे रहा है। देखिएगा हमारी हथेली में अगर बहुत सारी रेखाएं आ जाए तो व्यक्ति का जो वर्तमान होता है वो संघर्षमय हो जाता है। हथेली में पैसा तो आता है लेकिन पैसा हथेली में टिक नहीं पाता है। व्यक्ति सही से जो है उन पैसों का सेविंग नहीं कर पाता है, मैनेजमेंट नहीं कर पाता है। दूसरी बात, ये रेखाएं चिंताएं बढ़ाती हैं, मानसिक परेशानी देती हैं और जो व्यक्ति का डेवलपमेंट होता है, व्यक्ति की जो प्रोग्रेस होती है, जो उन्नति होती है, वहीं वहाँ पर कहीं ना कहीं अड़चनों का व्यक्ति को सामना करना पड़ता है। लेकिन हथेली में कुछ बहुत सुंदर साइन भी हैं। बहुत कम हथेलियों में ऐसे साइन, ऐसी रेखाएं देखने को मिलती है। इस और भी हम जाएंगे, उससे पहले अपने तमाम उन व्यूअर्स से, उन दर्शकों से एक अनुरोध करना चाहूँगा जो हमारी वीडियो देखते हैं, अपना प्यार देते हैं, लाइक करते हैं, लेकिन उन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। देखिएगा जब ये वीडियो चल रही है, इसके नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, आपको वो बटन दबाना है। साथ में घंटी का एक आइकन होगा, उसको भी दबाना है, ऑल कर लेना है। सबसे पहले हस्तरेखा से संबंधित, पामिस्ट्री से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियो देखने के लिए। और देखिए दोस्तों, हमारा जो GO vlogs है ना, उसमें रियल हथेलियों का विश्लेषण किया जाता है और हर हथेली में कुछ ना कुछ नया आपको देखने को, सुनने को और सीखने को निश्चित रूप से मिलेगा। यदि आप इस क्षेत्र में रुचि रखते हैं तो आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। और उम्मीद करूंगा जिन लोगों ने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है वो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आगे आप वीडियो की भावना में खो जाएंगे और वीडियो को लाइक करना भूल जाएंगे। तो उम्मीद है आपने लाइक कर लिया होगा, नहीं कर किया तो कर लीजिएगा। कुछ नहीं करना है आपने, एक लाइक पे बटन दबाना है बस। देखिएगा हथेली में जो आपकी कनिष्ठा उंगली है वो अच्छी खासी लंबी है और सूर्य की उंगली के पहले पोरवे तक पहुंच रही है।
इसे बहुत अच्छा माना जाता है, अत्यंत श्रेष्ठ माना जाता है। कनिष्ठा उंगली अगर इस तरह से लंबी हो तो व्यक्ति निश्चित तौर पे व्यापारी होता है या अधिकारी होता है कि चाहे प्राइवेट नौकरी कर रहा हो, चाहे सरकारी नौकरी कर रहा हो, अच्छे पद पे ऐसा व्यक्ति बैठता है। या वो अच्छे पद पे नहीं है तो वो व्यापार कर रहा है। श्रेष्ठ और सफल ऐसा व्यक्ति होता है। और कनिष्ठा अपनी जगह इस तरह से सीधी खड़ी होती है तो ऐसा व्यक्ति अपने बल पर कुछ करने वाला होता है। ये गुण आपके अंदर अच्छे और श्रेष्ठ अवस्था में यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। दूसरी अगर हम बात करें, बुद्ध की ही बात करते हुए चलते हैं, क्योंकि बुद्ध आपको बहुत कुछ कहता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे बहुत कम हथेलियों में मिलती है, हर किसी हथेली में जो है ये रेखा नहीं मिलती है। आपकी जो है बुद्ध से निकलकर एक रेखा सीधा वृहस्पति पे चली जा रही है और वृहस्पति धन का ग्रह है, ज्ञान का ग्रह है, गुरु श्रेष्ठ का ग्रह है। ऐसा व्यक्ति ये रेखा जो है अगर ऐसी हो तो व्यक्ति को व्यापारिक सफलता दिलाती है। निश्चित तौर पे अगर व्यक्ति व्यापार कर रहा हो तो बहुत बड़ी सफलता ये रेखा दिलाती है। इस तरह की Budh rekha Guru पर्वत पर पहुँच जाती है तो व्यक्ति को अत्यधिक सफलता मिलती है। ऐसे व्यक्ति में नेतृत्व, प्रतिभा और महत्वाकांक्षाओं की कमी नहीं रहती है। और जब आप में नेतृत्व है, आप में प्रतिभा है, आप में महत्वाकांक्षाएं हैं, तो निश्चित तौर पे सफलता भी आपके पास है। और बुद्ध जो है व्यापार में सफलता का कारण ही माना जाता है। वहीं एक संयोग और बन रहा है। आप देखोगे आपकी जो ये जीवन की रेखा है, अगर वहाँ पे आप चले जाइए तो ये चालीसवें वर्ष में जो है एक निम्न मंगल से, ये निम्न मंगल का क्षेत्र है, उस क्षेत्र से निकलकर राहु की रेखा मंगल से, ये बुध से युक्ति बना रही है चालीसवें साल में। इसका फल इकतालीसवें साल से मिलता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है, क्योंकि अभी बीच में जो है नज़र दोष इस हथेली में है। इनको मैं उपाय दूँगा जो तीव्र गति से इनकी डेवलपमेंट को, इनकी प्रगति को रोके हुए है। इनके काम जो बनते बनते रह जा रहे हैं, जो इनका विस्तार नहीं हो पा रहा है वर्तमान में, उसका मैं उपाय दूँगा। लेकिन रेखाएँ बड़ी सटीक है। यदि राहु रेखा आक्रामक मंगल से इस तरह बुध की ओर चले जाता है तो व्यापार में अपार सफलता या किसी वैज्ञानिक सफलता में सहयोग करती है।
और यही राहु रेखा जीवन में दो तरफा इनकम भी देती है। यदि साथ में भाग्य रेखा भी इस तरह से सुंदर अवस्था में हो, अच्छी अवस्था में आ जाए, तो डेफिनेटली एक जॉब और दूसरा बिजनेस या दो अलग-अलग इनकम सोर्स, एक डायरेक्ट इनकम और एक पैसिव इनकम, यानी कि एक मुख्य और दूसरी कम मेहनत वाली इनकम आपको निश्चित रूप से जो है इकतालीसवें वर्ष से मिलती हुई यहाँ पे राहु के कारण दिखाई दे रहा है। आपका राहु जो है उच्च भाग में बैठा हुआ यहाँ पे प्रतीत हो रहा है। लेकिन दूसरी अगर बुध की स्थिति एक और देखें, अभी हम बुध पे ही बात कर रहे हैं, वो इसलिए कि बहुत ज़रूरी है। बुध पर्वत पे बहुत सारी रेखाएं हैं और इस तरह से जो है कट भी रही है, इसको ग्रिल कहते हैं। बुध क्षेत्र में जो है ग्रिल, ज्योतिष में बुध को चतुर और चालाक ग्रह माना गया है। इस पर्वत पर ग्रिल होने का अर्थ है कि ऐसा व्यक्ति में चतुराई होती है, अपना जो व्यापार होता है उसके लिए चतुराई ऐसे व्यक्ति के अंदर होती है, ये अच्छी चीज़ तो है। लेकिन इसके अलावा अगर इस पे जाल हो तो ये पाचन तंत्र में गड़बड़ी की ओर संकेत करता है। ऐसे लोगों का नर्वस सिस्टम भी कभी-कभी जो है बिगड़ जाता है, सही नहीं होता है। तो थोड़ा इस ओर जो है आपको ध्यान देना है, इसके लिए कुछ नहीं ज़्यादा करना है। इसके लिए अगर आप चाहो तो हरे फल हैं, हरी सब्जियां हैं, हरी दालें हैं, इनका सेवन आपको ज़्यादा करना पड़ेगा। और जब आप इनका सेवन ज़्यादा करेंगे तब जो है इसमें जो है वृद्धि होगी और बुध आपका मजबूत होगा और आपका जो धन भाव है उसमें भी वृद्धि होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। वहीं अगर हम आगे चलते हैं तो देखिएगा यहाँ पे जो आपका सूर्य है, सूर्य में भी ग्रिल बनता हुआ दिखाई दे रहा है, एक दूसरे को रेखाएं काटते हुए यहाँ पे साफ रूप में दिखाई दे रहा है। और सूर्य में अगर ग्रिल होता है तो ये जीवन की सफलता के स्तर को घटाती है और कहीं ना कहीं व्यक्ति की जो छवि है ना, जो उसकी पर्सनालिटी है, उसको भी गिराने का काम करती है। और बहुत ज़्यादा बढ़ गया तो व्यक्ति दुर्भाग्य का भी शिकार हो सकता है। और वर्तमान समय में देखा जाए इस तरह से सूर्य अगर कमज़ोर हो, इस तरह से सूर्य जो है दोषयुक्त हो, तो आपकी मेहनत का, आपके परिश्रम का पूरा श्रेय, पूरा क्रेडिट नहीं मिल पा रहा है। इस और जो है ये इंगित कर रहा है। चाहे आप नौकरी कर रहे हो, चाहे आप व्यवसाय कर रहे हो, उसमें विस्तार नहीं हो पा रहा है।
तो आपको अगर अपने जीवन में, अपने कामों में विस्तार चाहिए, अपनी मेहनत का, अपनी क्रेडिट, ये परिश्रम का पूरा क्रेडिट चाहिए, पूरा श्रेय चाहिए, तो सूर्य को आपको मजबूत करना बहुत ज़रूरी है। वहीं सूर्य पे देखा जाए तो एक इस तरह का शानदार चिन्ह बनता हुआ भी नजर आ रहा है जो यश की प्राप्ति करवाता है। जैसे ही ग्रहों की स्थिति अच्छी होगी और इकतालीसवें साल से राहु का मिलन जो है बुध से हो रहा है, तो निश्चित तौर पे जो है कार्यों में विस्तार तो बढ़ेगा, साथ साथ में धन के क्षेत्र में भी उन्नति होने की आशा बहुत अच्छी यहाँ पे दिखाई दे रही है। और अगर व्यापार कर रहे हो तो व्यापार की जो ये रेखा है ये आपकी प्रतिभा और नेतृत्व क्षमता और महत्वाकांक्षाओं के बल पर आपको जो है आपकी जो व्यापारिक चीज़ें हैं उनमें बहुत बड़ी सफलता दिलाती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। अगर हम वहीं बात करते हैं आपके शनि के क्षेत्र के, शनि के क्षेत्र में भी जो है कई रेखाएं दौड़ती हुई यहाँ पे नज़र आ रही हैं और इसको काटती हुई भी कुछ रेखाएं यहाँ पे नज़र आ रही हैं। ये भी थोड़ा हल्का सा ग्रिल नुमा बनाती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है, जो सही नहीं माना जाता है। यदि शनि पर इस तरह से ग्रिल बनता है तो व्यक्ति न थोड़ा सा अकेलापन का शिकार हो सकता है। दुनिया में थोड़ा कम्युनिकेशन स्किल्स से थोड़ा सा कमी महसूस इसमें होती है और ये थोड़ा सा चिंताएं बढ़ाता है। जीवन में जो है करियर और आर्थिक मामलों में समस्याएं उत्पन्न कराता है। शनि के नेगेटिव प्रभावों से बचने के लिए मैं सुंदर उपाय दूंगा। इस उपायों को करने की आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और करने की आवश्यकता भी है, आपको करना भी चाहिए। अगर हम बात करते हैं आपका अंगूठा देखें तो इच्छा शक्ति बहुत सुंदर यहाँ पे दिखाई पड़ रही है और आपको अपने कमाए हुए पैसों से अपने घर की प्राप्ति होगी। इस और भी आपका अंगूठा यहाँ पे बताता हुआ नजर आ रहा है। अगर हम आपके शुक्र क्षेत्र को देखते हैं तो आपका शुक्र क्षेत्र बहुत सुंदर अच्छा है, उभरा हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। देखो कैसा भी हो जीवन काल में भौतिक सुख सुविधाएं बहुत अच्छी रहेंगी। परिवार का साथ भी मिलता हुआ यहाँ पे अच्छा खासा दिखाई दे रहा है। नई चीज़ों के प्रति रुझान रहेगा, इस बात को भी बता रहा है। आपकी पर्सनालिटी जो है बहुत सुंदर निखर कर आएगी, इस और भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है, बहुत अच्छा है। तो वाहन का सुख भी मिलता हुआ और घर का सुख मिलता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दाम्पत्य जीवन भी अच्छा खासा रहने वाला है आने वाले समय में।
हाँ, थोड़ा सा देखें तो बहुत सारी रेखाएं यहाँ पे दौड़ रही हैं इस तरह से, तो किसी चीज़ के बारे में आप बहुत ज़्यादा गहनता से सोच भी रहे हैं, थोड़ा सा चिंता का भाव भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। निम्न मंगल आपके पराक्रम को, आपका एनर्जेटिक स्वभाव को यहाँ पे बताता हुआ दिखाई दे रहा है। हल्के रूप में मानसिक परेशानी थोड़ा सा जो है मंगल भी यहाँ पे दिखाता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन आपकी जो जीवन की रेखा है वो बड़ा सुंदर है और जीवन काल के जो है पचासवें वर्ष में कहीं ना कहीं एक बड़ी यात्रा की ओर जो है और सुखद यात्रा की ओर जो है आपकी हथेली की ये रेखा यहाँ पे दिखाई दे रही है। और उस समय जो है थोड़ा फूडिंग में और एक्सपोर्ट इंपोर्ट में जो है रुचि बढ़ सकती है और उस बिजनेस की तरफ जो है थोड़ा आप मुड़ भी सकते हैं, इस और भी दिखाई दे रहा है। वहीं एक रेखा यहाँ से निकल रही है, एक रेखा यहाँ से निकलती हुई एक मछली का चिन्ह भी यहाँ पे केतु क्षेत्र में बनाते हुए नजर आ रही है। यदि केतु क्षेत्र में मछली का चिन्ह बनता है तो व्यक्ति को ये धार्मिक प्रवृत्ति का बनाती है। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी अध्यात्म के क्षेत्र में प्रगति होगी और कहीं ना कहीं जो है इस मछली का जो चिन्ह है उसका जो मुंह का दिखाई दे रहा है वो शनि की तरफ है, तो धन में वृद्धि निश्चित तौर पे जो है आने वाले समय में होगी। ये निश्चित तौर पे जो है आपकी हथेली इंगित करती हुई दिखाई दे रही है। वहीं देखें तो जो आपकी मस्तिष्क रेखा है वो चंद्रमा की ओर आ रही है। व्यक्ति क्रिएटिव होंगे, व्यक्ति को विदेश यात्रा का भी लाभ मिल सकता है। लेकिन वर्तमान समय में कुछ रेखाएं इसको काटती हुई नजर आ रही है, तो हथेली में पैसा तो आता है लेकिन बचाना थोड़ा मुश्किल सा यहाँ पे नज़र आ रहा है और थोड़ा चंद्रमा से मिल रहा है, चंद्रमा थोड़ा कमज़ोर भाव में है, तो कहीं ना कहीं जो है चिंतातुर स्वभाव यहाँ पे नज़र आता हुआ दिखाई दे रहा है। मानसिक परेशानी, थोड़ा टेंशन की स्थिति यहाँ पे दिखाई दे रही है। वहीं अगर प्रारंभिक जीवन देखें तो थोड़ा संघर्षमय ज़्यादा रहा होगा, जो धीरे धीरे कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं अगर देखें यहाँ पे जो है एक त्रिकोण बनता हुआ दिखाई दे रहा है राहु के क्षेत्र में। इकतालीसवें से लेके पैंतालीसवें वर्ष के बीच में अचानक धन योग का भी यहाँ पे जो है योग बनता हुआ यहाँ पे निश्चित तौर पे दिखाई दे रहा है। और इकतालीसवें वर्ष के बाद से आपकी अर्निंग अच्छी खासी मात्रा में दिखाई दे रहा है और खर्चा कम मात्रा में यहाँ पे दिखाई दे रहा है, मानी खर्चा ज़्यादा, खर्चा कम होगा और अर्निंग आपकी ज़्यादा होगी। वहीं अगर आपके हम वृहस्पति को देखें, वृहस्पति सुंदर और अच्छे भाव में दिखाई दे रहा है। निश्चित तौर पे जो है इकतालीसवें से बयालीसवें साल में चाहे नौकरी कर रहे हों, चाहे आप जब व्यापार कर रहे हों, उसमें विस्तार यहाँ पे दिखाई दे रहा है। हृदय रेखा को देखें तो हृदय रेखा आपका सीधा जो है Guru का और शनि का प्रभाव पड़ रहा है तो व्यक्ति दिल से ज़्यादा सोचता है, लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखिएगा अपनों को थोड़ा भावना के बस में होकर के थोड़ा पैसे वगैरह ना फंसाएं, क्योंकि अगर फंस गए तो वापस मिलना थोड़ा सा कठिनता यहाँ पे लग रही है। अगर ऊपरी मंगल को देखें, ऊपरी मंगल आपका बहुत सुंदर है, बहुत अच्छी स्थिति में है और यहाँ पे एक जो है वर्ग बनता हुआ दिखाई दे रहा है। देखिएगा अगर मंगल के क्षेत्र पे वर्ग बनता है तो ऐसे लोगों को अचल संपत्ति का अच्छा खासा लाभ मिलता है, अच्छे खासे लाभ की प्राप्ति होती है, प्रॉपर्टी ऐसे लोगों की अच्छी खासी बनती है। तो ये निश्चिंत रहे, मंगल आपको आपके जीवन काल में अच्छी खासी जो है प्रगति देता हुआ दिखाई दे रहा है। चंद्रमा का क्षेत्र थोड़ा गड़बड़ अवस्था में लग रहा है वर्तमान समय में, और जब भी चंद्रमा गड़बड़ होता है तो मानसिक रूप से व्यक्ति थोड़ा सा कमज़ोर दिखाई देता है, थोड़ा सा चिंतातुर भाव व्यक्ति का दिखाई देता है और जीवन काल के लिए जो भी योजनाएं बनाते हैं वो योजनाएं जो है वर्तमान में फलीभूत कम होती हुई दिखाई दे रही है। थोड़ा सा चिंता का भाव बना हुआ है, इमोशनली थोड़ा परेशान यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। कल्पनाएं कल्पना ज़्यादा करते हैं तो अवसाद की स्थिति यहाँ पे ज़्यादा दिखाई दे रही है। एक रेखा यहाँ से निकलकर इस तरफ से दिखाई दे रही है। ये रेखा अगर व्यक्ति के जीवन में सब कुछ होते हुए भी ये रेखा थोड़ा सा अलग चीज़ करती है कि व्यक्ति को थोड़ा अभाव की स्थिति दिखाई देता है, सब कुछ होते हुए भी तो व्यक्ति किसी न किसी नशे की ओर चले जाता है, कोई यहाँ पे भक्ति भावना की ओर चले जाता है, कोई सिगरेट की लत लगा लेता है, कोई अल्कोहल की चले जाता है। ज़्यादातर मामलों में जो है कामुकता की ओर ये रेखा ज़्यादा ले जाती है और थोड़ा सा जो है व्यक्ति का जो अंदर रहता है कि मेरे पास अभाव की स्थिति है, कहीं ना कहीं कमी है, तो इसका मैं उपाय दूंगा, इसको करने की कोशिश करें। और वर्तमान में जो संघर्ष चल रहा है उस संघर्ष को कम करने के लिए भी मैं सुंदर उपाय आपको दूंगा। बहरहाल देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण कर लिया है। उन सब चीज़ों से एक चीज़ निखर के बिल्कुल साफ आई है कि आपकी जो बुध की रेखा है वो रेखा जो है आने वाले समय में व्यापारिक सफलता बहुत अच्छी मात्रा में दिलाएगी। आपके नेतृत्व प्रतिभा और महत्वाकांक्षाओं में कभी कमी नहीं आएगी। और जिस तरह से इकतालीसवें साल से जो है राहु की स्थिति प्रबल अवस्था में आ रही है, बुध के गुणों में वृद्धि कर रही है, तो कहीं ना कहीं व्यापार में बहुत बड़ी सफलता की ओर ये ले जाती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन अभी एक साल तक कहीं ना कहीं थोड़ा संघर्षों का सामना, थोड़ा मानसिक परेशानी का सामना व्यक्ति को करता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए आज्ञा चाहता हूँ। नमस्कार।